आज आपको हम difference between the mirror formula and lens formula बताएंगे दोनों में मामुली सा difference होता है क्या differences है क्या similarities है यह पूरा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को अन तक देखें तब से पहले हम बात कलेते है mirror formula की बात करते है what is mirror formula आपकी सामने बिलकुर लिखा हुआ है 1 by f is equal to 1 by u plus 1 by v यहाँ u क्या है v क्या है f क्या है यह बताने की जर्वत नहीं फिर भी मैं लिख देता हूँ f जो है आपका वो है focal length u क्या है distance of object या object distance के सकते हैं आप object distance और v क्या है आपका image distance यह आपका मेरा formula हो गया same thing lens formula में भी होता है but sign थोड़ा change होता है sign change होता है यहाँ देखिए 1 by f is equal to 1 by u plus 1 by v है और यहाँ पर 1 by v पहले आजुका है v पहले है v minus u है 1 by f is equal to 1 by e v minus 1 by u यहाँ देखिए u पहले था दोनों sign positive थी यहाँ पर u बाद में है और 20 में sign क्या है negative की है अच्छा एक सबसे important चीज़ जब हम numerical solve करते हैं तो यह maximum की problem होती है जिस quantity को हमें find करना है जैसे हमें object find करना है object ki height u find करना है f find करना है v find करना है तो उसका sign नहीं रखेंगे बाकि सबका sign रखेंगे, positive तो positive, negative तो negative, but जिसको हमको calculate करना है, जिसे हमें calculate करना है, उसके sign को हम नहीं रखेंगे, वो answer में हमको उसी sign के साथ वो मिल जाता है, minus होगा तो minus, plus होगा तो plus, चलिए, दूसरी सबसे important चीज़, magnification of the mirror, इसमें देखिए, याद कर लिजिए, M is called to होता है, magnification को small M से denote करते हैं, M is called to, height of image, image की जो height है, बनेगा na, small, very small, large, very large, highly diminished, बढ़ा होगा आपने, तो height of image upon height of object, देखिए हम इसको image का I मिला है, इसको हम I upon O करते हैं, ठीक है, बुकों में आपको मिलेगा H, H dash upon H, या H2 upon H1, या H1 upon H, ऐसे मिलेगा, तो उससे कोई problem वाली बात नहीं है, आपको इसमें हम इसलिए रखते हैं, क्योंकि I से image का I, object का O, या असान होता थोड़ याद करने में, तो हम इसको रखते हैं, height of image upon height of object, चलिए, एक और formula होता है, magnification का, M is equal to minus VYU, minus VYU, तो अब यह हमका दो formula, एक I upon O, और एक minus VYU, दोनों को calculate कर लीजिए, तो मिलेगा M is equal to I upon O, is equal to minus VYU, या फिर आप कह सकते हो, only यही, कि I upon O is equal to minus V by U, इससे बहुत सारे numerical लगते हैं, बहुत सारे numerical इससे लगते हैं, यह हो गया आपका, अब वही चीज़ अगर हम देखें, किसमें देख लें, अगर सेम चीज़ हम देखें, लेंस की बात कर लें, तो लेंस में भी आप देख रहे हो, आपको सब कुछ सेम ATA, image, height of object, सब कुछ होई है, बट यहांपर, sign क्या है? sign convert हो चुका, बदल चुका है, यहांपर, sign नहीं होगा, जैसकी mirror formula में sign minus है, तो magnification में lens में magnification में minus नहीं होगा सेम चीज अगर आप देखें कि lens में जो है lens और mirror फार्मूले में जो sign का changing है वो magnification में changing करके match कर गया तो इस तरह से आप यह देख सकते हो कि दोनों में थोड़ा सा difference है सिर्फ और सिर्फ किसका sign का चलिए तो यह चीज़ें आपको तो दिमाग में रखनी पड़ेगी कि mirror formula में जो mirror formula होता है उसमें positive sign होती है वही lens formula में negative sign होती बट V पहले होता यह बात में होता यह थोड़ी सी चीज़ें आपको दिमाग में रखनी पड़ेगी उसी प्रकार से mirror के magnification में minus का symbol होता है but magnification of lens में minus का symbol नहीं होता है दोनों के formula एक जैसे हैं, बिल्कुल एक जैसे हैं, सेम जैसे हैं but थोड़ा सा difference है, वो difference क्या है? sign का difference है, वो sign रखने की वज़े से साव जाता है देखिए, हम कई बार confused हो जाते हैं, कि हमें कौन सा sign रखना है minus, plus, तो उसी की confusion को दूर करने के लिए हमने दोनों का compression कर दिया, एक साथ कि आप यहां दोनों को जब एक साथ देखोगे, तो दिमाग में आपके बैठेगा कि किस में minus है, किस में plus है तो आपको बिलकुल दिमाग में रखना है कि mirror फार्मूले में positive, वहीं lens फार्मूले में negative magnification mirror में negative और lens में magnification क्या होगा, positive इतना ही आपको रखना है, पहले mirror positive, फिर उसके बाद lens negative, फिर mirror negative, फिर lens क्या positive तो यह चीज़ आपको दिमाग में बिलकुल रखना पड़ेगा, यहां यहां क्या है, magnification, V तो आप अच्छी तर जानते हैं, V क्या है, U क्या है, I क्या है, height of image, O क्या है, height of object, देखिए जैसे हम आपको दिखा दें, जब कभी आप image formation करते हैं, तो image formation में आपने देखा होग चाहे lens की बात कर लें, या mirror की बात कर लें, चलिए माली जी, यह mirror हो गया, इसी को दिखाते हैं, यह आपका focus हो गया, center of curvature, यह देखिए, यह चीज़, आपको दिखरा यह, यह चीज़ जो हमने रखा हुआ है, कि principal axis से, यह कितना centimeter, यह चीज़, कितना centimeter, upward direction में है, यह हो गय है, आपका height of, क्या, height of object, अब माल लो, यहां से आई, यह चली गई, दूसरी राई, यह चली गई, यहां कहीं काटा, यह जो चीज़ बना, यह चीज़, यह principal axis से, downward direction में, जो height है, यह आपका height of image, यह image की height आई है, और यह चीज़ जो थी, वो object की height क्या है, ओ है, अच्छा, यह चीज़ और समझे लिए कि, यह चीज़ जो लिए यहां से, हे यह, यह यह है, बोल से, क्या चीज़, Exodus, the distance between pole and object, the distance between pole and object, the distance between pole and object is called, what is this, distance of, distance of, object, denoted by you, which is the distance between the image and the pole, distance between image and pole, यहां image बना रावो, पल के बीच की distance, distance of image denoted by small view, the height of the object, height of the object O, height of the image, I, right, कितनी बड़ा object आपने रखा, उससे कितना छोटा या बड़ा क्या बना, image बना, वो है height, okay, principal axis upward or direction वाली जो बात है, वो height की बात होगी, और pole से जो distance cover करेंगे आप, linear axis पे, x-axis पे जो distance डबल करेंगे, ठीक है, कौन सा, horizontal distance जो cover करेंगे, वो होता है, distance of object, distance of image, distance of focus, distance of radius of curvature, आप vertical जो distance cover करेंगे, vertical उपर की तरब direction में, वो distance कहलाएगी, आपकी क्या height, लंबाई कहलाती ही, दूरी और ये लंबाई, okay, I think समझ में आगया होगा, बहुत उची तरही समझ में आगया होगा, खुर समस्या वाली बात, नहीं, एक बड़ी मजदार चीज इसमें बची है, जिसको आपको बता दें, ये note करेंगे, उनने रिखा हुआ इसको है, इसको आप बिल्कुल दिमाग में बैठा लेजे, क्योंकि competitive gamination में सिर्फ यही आता है, इसी चीज से आता है, वो आपको थोड़ सा आपके mind के साथ खेलेगा, कि अगर ऐसा होगा, तो क्या होगा, ऐसा होगा, तो क्या होगा, ये चीज़े थोड़ी सी आपको दिमाग में र ये चीज़, या फिर I upon O, दोनों को आप रखे दिमाग में, I upon O रखिये या फिर क्या रखिये, V by U, दोनों का जब आप ratio निकालेंगे, डिवाइट करेंगे, कल्कुलेट करेंगे, और उसकी value अगर 1 से ज़्यादा आती है, 1 से ज़्यादा आती है, मतलब 1.5, 1.6, 1.7 and so on जो भी कुछ होगा, मतलब 1 से क्या होगा, maximum होगा, तो इस condition पे, तो ये चीज़ है, अगर इसकी value 1 से क्या आती है, ज़्यादा आती है, maximum आती है, तो इस condition पे, देखिये ये लिखा होगा है, then the image is magnified, image क्या होगा, बड़ा होगा, बात को मैं यहाँ पर सही करता हूँ, देखिये, यह दिख़़ा होगा आपको, क्या कह रहा है, क्या रहा है कि अगर value 1 से ज़्यादा आती है, तो image की value क्या होगा, magnified मतलब क्या होता है, object की respect में क्या होगा, large होगा, तो देखिये, क्या है, yam is equal to क्या है, i upon o, i upon o, अगर o की value, o की value, नहीं दिखा, यह आप यहाँ देख लो, यहाँ देख लो, m is equal to i upon o, यह दिख रहा है, i upon o, सोचो इसको, mind बतवार सा, जो डालो, क्या यह कहना चाहता है, अगर i की value और o की value, same होती, तो value कितनी आती, 1 आती, जो भी आगे हम बताएंगे, इसमें किसकी value ज्यादा होगी, i की value ज्यादा होगी, या फिर o की value ज्यादा होगी, अगर o की value ज्यादा होती है, i की value कम होती, तो इसकी value क्या होगी, 1 से कम आएगे, suppose, यह 4 है, यह 5 है, तो 4 में 5 से डिवाइट करोगे, तो value क्या एगे, 0. something आएगे, अगर यह 5 है, यह 4 है, denominator is less than अगर नीची वाला छोटा है, बड़े वाले के तुनला से, तो उसकी वैलू सदय वेक से ज्यादा आएगी, वही कंडिशन यह कह रहा है, कि अगर मैगनिफिकेशन, वन पॉंट सम्थिंग है, तो कोश्चन को साल्व करने से पहले ही आपके दिमाग मैंना चाहिए, कि इमेज अबजेक्ट की हाइट है, और जो, क्या, इमेज की हाइट है, या तो, जो अबजेक्ट की दिस्टेंस है, और जो इमेज की दिस्टेंस है, दोनों के दोनों सेम हैं, जैसे कि आपको हम एक सिंपल सा ग्याम पल दें, when the object is placed at the center of curvature, मिरर की बात करने हैं, मिरर में, अगर center of curvature पर आप object रखते हो तो उसका image बनता center of curvature पर same size का अब मिला center of curvature पर आपने object रखा center of curvature पर image बना same size का बना same distance पर बना तो बताए वी की value U की value same I की नहीं आई उसी प्रकार से I की value और O की value same I की नहीं आई लेंस की बात कर दें two up पर रखेंगे तो two up पर बनेगा two up one पर रखेंगे two up two पर बनेगा same चीज center of का वेचे उसे भी बोलते हैं और two up दिखाते है f1 f2 नहीं कहते है f two up कहते हैं तो वहाँ भी condition आएगी two up पर रखोगे left hand side right hand side आकर के two up two पर बनेगा और same height का same distance पर वो चीज कहा रहा है कि अगर magnification one है magnification one है तो हर कंडिशन पर object की height image की height जोनों क्या होंगी same होंगी distance of the object and distance of the image यह भी same होगा तीसरी चीज इसी का उल्टा ले लिजिए denominator को क्या कर दीजिए बढा कर दीजिए numerator को छोटा कर दीजिए इस condition पर value one से कम आएगी और जब one से कम आएगी to magnified is very smart image is dimnist dimnist मतलब क्या होता है smart ठीक है small की बात करता है highly dimnist करता है तो point size होता dimnist मतलब small size than the object object की height से image की height छोटी होगी चाहे वह एक mm ही छोटी क्यों नहों या फिर पूरा पूरा चोटा क्यों उससे कोई मतलब नहीं है तो यह चीज है जिसे इनको देखकर ही आप क्या कर सकते हो आप उसके answer को imagination कर सकते हो आपके mind में वह answer आजाना चाहिए यह क्या कहना चाहता है क्या हमको पता होना चाहिए यह चीज है हम सेम चीज जैसा इसके लिए रूल है सेम लेंस के लिए भी इसमें कोई changing महीं है लेंस के लिए भी वही है इफ यम इस greater than one then वही चीज इमेज is magnified equal same and less that is dimnist तो यह total difference है किसमें mirror में और लेंस में इसको एक बार फिर देख लीजिए समझ लीजिए कोई भी problem हो माइंड में कोई भी confusion हो आप उस confusion को दूर कर सकते हैं आप comment box में है कि comment कर लेजिए आप उसे contact कर लेजिए हम आपके confusion को दूर करेंगे गलत चीजें दिमाग में ना बैठाइएगा बिल्कुल exact जो समय में आ रहा है उसे प्राबलम जो भी होती है उसे share करने से problem solve होती है आज आप problem अपनी share करेंगे तो आप आज सही होगा और अगर आप अपनी problem share नहीं कर रहे हैं तो वो आपके लिए problem create करेगा ओके